Hey everyone, how are you all. So कैसे हो आप लोग। सो जिस बुक की हम बात करने जा रहे हैं उस बुक का नाम है Reminders of Him और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, अगर आप चाहो तो मुझे वहाँ जाके फॉलो कर सकते हो, उन सब के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए। अब यहाँ से शुरुआत होती है चैप्टर नंबर 1 की, Kenna. अब जो Kenna है ना वो कहती है कि भाई एक ना वुडन सा क्रॉस था और जो कि ना ग्राउंड में दबा हुआ था रोड के साइड में, और उस पे ना जो मरने की तिथि थी वो लिखा हुई थी। अब जो Scotty होता है ना वो बहुत ज़्यादा नफरत करेगा, लेकिन मुझे पक्का यकीन है ना जो Scotty की मम्मी है उसने ये यहाँ पे गाड़ा होगा। अब जो Kenna होती है ना वो ड्राइवर को कहती है कि क्या तुम यहाँ पे गाड़ी रोकोगे। अब जो ड्राइवर होता है ना वो आगे जाके गाड़ी रोकता है। गाड़ी रोकने के बाद जो Kenna होती है ना गाड़ी से निकलती है, उस क्रॉस के पास जाती है और उसको ना इधर उधर हिला के, और तब तक हिलाती है तब तक ना जो मिट्टी होती है वो थोड़ी लूज़ ना हो जाए, और उसके बाद ना उसको ना ज़मीन से निकाल लेती है उस क्रॉस को। और वो मन में सोचती है ना कि क्या वो यहीं पे मरा था, जैसा कि रिकॉर्ड में कहा गया है कि वो रोड पे मरा था, और मैंने ना ज़्यादा अटेंशन नहीं दिया कि वो कहाँ पे मरा था, क्योंकि मैंने ऐसा सुना ना मरने से पहले वो कुछ you know घिसटता हुआ कुछ आगे तक चला गया था, और तो और उस वक्त ना मैं सिर्फ चिल्ला रही थी तो मैंने कुछ भी सुना नहीं। और इन सब चीज़ों को ना अवॉइड करने के लिए जब केस का ट्रायल शुरू हुआ ना तो मैंने कहा कि नहीं भैया मैं गिल्टी हूँ, और टेक्निकली देखा जाए ना तो मैं गिल्टी थी। मैंने उसको जानबूझ के अपने एक्शन से नहीं मारा, लेकिन हाँ जो मेरे इन एक्शन थे ना, जो मैंने एक्शन नहीं लिए, उसकी वजह से वो ज़रूर मर गया। अब Kenna मन में सोचती है ना कि मुझे लगा तुम मर गए होगे Scotty, लेकिन जो मरे हुए लोग होते हैं ना वो रेंग रेंग के नहीं चलते, क्रॉल नहीं करते वो। अब Kenna क्या करती है, अपने एक हाथ में क्रॉस लेके ना वही वाला जो उसने ज़मीन से उखाड़ा होता है, वापस कैब में आके बैठ जाती है। अब जो ड्राइवर होता है ना वो उसको देख रहा होता है शीशे से, और तो और वो ना गाड़ी चलाना शुरू नहीं करता। अब जो Kenna होती है ना वो ड्राइवर को देखती है कि भाई क्या गाड़ी चलाओ। अब जो ड्राइवर होता है ना वो कहता है ऐसे रोड साइड से ना कुछ भी चुराना, किसी की मेमोरियल चुराना अच्छी बात नहीं है, और ना कर्मा आपको बहुत ज़्यादा हिट करेगा, तो तुम श्योर हो कि तुम इसको लेना चाहती हो। अब जो Kenna होती है ना वो उसे झूठ बोल देती है, कहती है ना ये मैंने ही वहाँ गाड़ा था। और वो क्या करता है ना, वो ड्राइवर होता है वो रोड पे गाड़ी चलाना शुरू कर देता है। और जो Kenna होती है ना वो अपने नए अपार्टमेंट में जा रही होती है, जो कि जब लगभग 2 माइल्स की दूरी पे होता है, लेकिन वो ना अपोजिट डायरेक्शन में होता है जहाँ पे वो पहले रहा करती थी। और तो जो Kenna होती है ना उसके पास कार नहीं होती, तो इसलिए उसने सोचा ना कि भाई थोड़ा आसपास का इलाका ही देख लिया जाए जहाँ पे वो काम करती है, ताकि वो ना आराम से पैदल चल के भी जॉब पे जा सके। और तो और ऐसा नहीं कर सकती कि वो नई जॉब ढूंढे, क्योंकि उसके पास ना इतनी एक्सपीरियंस भी नहीं है, और तो और जो उसका पुराना चिट्ठा है ना वो भी काफ़ी अच्छा नहीं है। और जैसे कैब ड्राइवर ने कहा था ना कि भैया बैड कर्मा आपके पीछे रहेगा, और शायद यही रीज़न है ना कि उसके दिन सही नहीं चल रहे Kenna के। अब Kenna सोचती है ना कि भाई जो मैंने ये Scotty का मेमोरियल चुराया, हो सकता है ये बैड कर्मा हो, लेकिन जो Scotty था ना वो हमेशा कहा करता था कि भैया रोड साइड पे मेमोरियल बनाना ना बहुत ख़राब बात है। जब वो ऐसा सोचता था ना तो मैंने अगर ये चीज़ निकाल दी वहाँ से तो हो सकता है ये शायद बैड कर्मा हो, जो भी है फ़िलहाल। और यही रीज़न था ना उसने कैब ड्राइवर को कहा था ना कि वापस उसी रोड पे गाड़ी ले लो, क्योंकि उसको पता था जो ग्रेस है ना उसने कुछ ना कुछ ज़रूर छोड़ा होगा उस लोकेशन पे। मुझे ऐसा लगता है ना कि भाई अगर Scotty होता तो मुझसे ज़रूर कहता कि भाई जो भी है ना उसको हटा देना। अब जब कैब वाला Kenna को छोड़ता है ना उसकी लोकेशन पे तो वो कहता है कि कैश दोगे या कार्ड से। अब जो Kenna होती है ना वो मीटर को देखती है, अपने पर्स से कैश निकालती है, एक टिप निकालती है और ना उसको दे देती है। उसके बाद क्या करती है वो अपना सारा सामान वुडन क्रॉस जो उसने चुराया था उन दोनों को लेके ना वो निकल जाती है कैब से बाहर और ना बिल्डिंग की तरफ जाने लगती है जो उसका नया अपार्टमेंट होता है। और जो नया अपार्टमेंट होता है ना ऐसा नहीं है वो बहुत बड़ी जगह है, वो बस एक ना सिंगल स्टोरी बिल्डिंग है और तो और अबेंडेंट कार लॉट है वो, उसके बगल में ना एक स्टोर है, कन्वीनियंस स्टोर। और तो वो ना जगह एक ऐसी है ना बिल्कुल एकदम प्लाईवुड कवर से ढका हुई है, विंडो विंडो ऐसी है, मतलब टूटी टाटी सी जगह है। और वो जगह ना बहुत ही बेकार सी है। बियर कैन ना रास्ते में थी तो उसने सोचा ना Kenna ने कि भाई अगर रास्ते में बियर कैन है तो मेरे बैग में फंस जाएगी, तो क्या करती है पैसे साइड मार के अलग कर देती है। और जो ये जगह थी ना ये और भी ज़्यादा गंदी दिख रही थी जितना वो ऑनलाइन गंदी दिख रही थी। और जो Kenna थी ना उसने ज़्यादा उम्मीद भी नहीं करी थी कि भैया उसको कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा मिलेगा। जब पिछले हफ्ते ना उसने उससे बात करी थी इस लैंडलॉर्ड से तो उसने ना उसका नाम भी नहीं पूछा, बस उसने ये पूछा कि भाई वैकेंसी है, कैश लेके आना और हमारे पास एक अपार्टमेंट खाली है। उसके बाद उसने फ़ोन रख दिया था। अब जब Kenna वहाँ जाके ना अपार्टमेंट का दरवाज़ा खटखटाती है तो एक जो बिल्ली होती है ना वो खिड़की पे बैठी हुई होती है और वो ना बिल्ली को देख के ना Kenna को ये लगता है कि ये बिल्ली है भी एक स्टैचू है, क्योंकि वो ऐसी बैठी हुई होती है ना पलकें झपका रही होती है ना कुछ कर रही होती है। लेकिन थोड़ी देर बाद ना जो बिल्ली होती है वो एकदम आंखें मिचकाती है और भाग जाती है वहाँ से। अब इतने में क्या होता है, दरवाज़ा खुलता है, एक ना बूढ़ी सी एक औरत आती है बाहर और वो ना देख के बड़ा अजीब सा लगता है उसको, क्योंकि जो उसके बाल होते हैं ना वो कर्ली से होते हैं, जो उसकी लिपस्टिक होती है ना वो उसकी नाक तक फैली हुई होती है। और वो कहती है ना मुझे ना तुमसे कुछ भी नहीं लेना जो भी तुम बेच रही हो। अब जो Kenna है ना वो उसकी लिपस्टिक को देखती है कि मतलब इसकी लिपस्टिक इसके होंठों की जगह ना पूरे मुंह पे लगी हुई है। और वो कहती है ना कि मेरी तुमसे बात हुई थी लास्ट वीक अपार्टमेंट के लिए, तो तुमने कहा था कि खाली है। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो थोड़ा सोचती है कि अच्छा, और हम की साउंड करती है और कहती है ना कि मैंने उम्मीद नहीं करी थी कि तुम ऐसी दिखोगी। और Kenna को ना समझ नहीं आता कि भाई उसने ऐसा कमेंट क्यों करा। वो अपने आप को देखती है, उसने जीन्स और टी शर्ट पहन रखी होती है और जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो वापस कमरे में चली जाती है और फिर जब अंदर से वापस आती है ना तो एक पाउच लेके आती है अपना बैग। फिर Kenna को कहती है ना कि पाँच सौ पचास डॉलर होंगे एक महीने के, पहले महीने का और आखिरी का किराया ना तुम्हारा बचा हुआ है। अब जो Kenna होती है ना वो अपने पर्स में से ना पैसे निकालती है, गिनती है और ना उसको दे देती है और कहती है ना कोई लीज़ वगैरह नहीं है क्या। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो हंसने लगती है, कैश को ना अपने बैग में रखती है, कहती है ना तुम अपार्टमेंट सिक्स में हो, फिंगर दिखा के कहती है ना, और वो मेरे ऊपर ही है जस्ट, तो कोशिश करना कि ज़्यादा शोर ना करो क्योंकि मैं ना जल्दी सो जाती हूँ।
अब जो Kenna होती है ना वो कहती है कि इसके साथ साथ क्या मतलब कुछ फैसिलिटी वगैरह क्या क्या मिलेगी हमें। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो कहती है कि पानी और कूड़ा ये तो तुम्हें भैया फ्री में मिल जाएगा, लेकिन जो बिजली का बिल है ना वो तुम्हें देखना पड़ेगा। तुम्हारे पास तीन दिन है अपने नाम पे कराने के लिए लाइट का बिल, ढाई सौ डॉलर ना लाइट कंपनी में डिपॉजिट करने हैं। अब जो Kenna होती है वो सोचती है फक ढाई सौ डॉलर, और वो ना अपने आप पे क्वेश्चन करने लगती है कि यार ये डिसीजन मैंने सही भी लिया है या नहीं लिया। क्योंकि Kenna के पास ना दो चॉइसेस थी, या तो वो सारा पैसा अपना खर्च करे और इस शहर में रहे, या फिर वो क्या करे तीन सौ माइल्स दूर वापस चले जाए जहाँ पे वो रहती थी पहले। अब वो सोचती है ना कि इस शहर में रहना ज़्यादा अच्छा है क्योंकि भाई वो यहाँ पे बहुत सारे लोगों को भी जानती है और तो और यहाँ पे ना वो Scotty से कनेक्टेड भी रहेगी। अब जो औरत होती है ना वो एक कदम पीछे हटती है और कहती है ना कि वेलकम टू पैराडाइज अपार्टमेंट्स, और मैं ना तुम्हें एक बिल्ली का बच्चा दूंगी जब तुम आराम से सेटल हो जाओगी तो। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो दरवाज़ा बंद कर रही होती है, जो Kenna होती है ना वो दरवाजे पर हाथ रखती है और कहती है ना क्या बिल्ली का बच्चा, और जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है वो कहती है हाँ बिल्ली का बच्चा, जो होता है ना कैट बिल्ली होती है, बिल्ली का छोटा छोटा सा जो रूप होता है वो बिल्ली का बच्चा है। अब जो Kenna होती है ना उसको दरवाज़ा बंद नहीं करने देती और कहती है कि नहीं नहीं मुझे कोई बिल्ली का बच्चा नहीं चाहिए। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो कहती है मेरे पास बहुत सारे हैं। जो Kenna होती है ना वो कहती है मुझे नहीं चाहिए भैया बिल्ली का बच्चा। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो कहती है किसको बिल्ली का बच्चा नहीं चाहिए यार। अब जो Kenna होती है कहती है मुझे। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना उसको ये लगता है यार कि मतलब ये ऐसा क्यों बोल रही है। वो कहती है ना कि चलो ठीक है एक डील कर लेते हैं, मैं ना तुम्हारे इलेक्ट्रिक का बिल दो हफ्तों के लिए माफ़ कर दूंगी अगर तुम एक बिल्ली का बच्चा रख लो तो। अब जो Kenna होती है ना वो सोचती है क्या जगह है यार ये। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है कहते हैं चलो ठीक है भैया और अच्छी डील बना देते हैं, एक महीने का बिल माफ़ कर दूंगी अगर तुम एक बिल्ली का बच्चा रख लेती हो तो। और ये कहने के बाद ना वो वापस अपने अपार्टमेंट में चली जाती है दरवाज़ा खुला छोड़ के। अब Kenna सोचती है ना कि मुझे बिल्ली का बच्चा नहीं रखना यार, लेकिन भैया ढाई सौ डॉलर खर्च करना बिजली के बिल पे एक महीने के लिए, सो तो अच्छा ही है ना कि कई सारे बिल्ली के बच्चे रख लूँ मैं। और जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना वो फटाफट अंदर से वापस आती है, एक बिल्ली का बच्चा लेके आती है जो काले और ऑरेंज कलर का होता है, और ना उसकी गोदी में ला के रख देती है उसके हाथ में और कहती है ना ये लो तुम, और मेरा नाम है रुथ, अगर तुम्हें कुछ भी चीज़ की ज़रूरत हो ना तो कोशिश करना कि किसी चीज़ की ज़रूरत ही ना हो। और ये कहने के बाद ना वो दरवाज़ा बंद कर देती है। अब जो Kenna होती है ना वो कहती है रुको, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि मैं पे फ़ोन कहाँ से यूज़ कर सकती हूँ। अब जो उसकी लैंडलॉर्ड होती है ना रुथ, वो हंसने लगती है, कहती है ना वो तो दो हज़ार पाँच की बात है, और दरवाज़ा पूरा बंद करके ना चली जाती है। अब जो बिल्ली का बच्चा होता है ना वो मियाऊँ करता है, और ऐसा नहीं है ये बहुत ज़्यादा मतलब स्वीट सी मियाऊँ थी, ये ऐसी थी ना कि भैया वो हेल्प मांग रहा हो, और वो मन में बोलती है ना कि तुम्हें भी और मुझे भी, हम दोनों को ही हेल्प की ज़रूरत है यार। अब जो Kenna होती है ना वो सारा अपना सामान लेके ना बिल्ली के बच्चे को लेके सीढ़ियों से ना ऊपर जा रही होती है अपने अपार्टमेंट की तरफ, और वो सोच रही होती है ना जाते हुए कि यार मुझे ना कुछ महीने और रुक जाना था और मुझे कुछ और पैसे इकट्ठे कर लेने थे, मैंने दो हज़ार डॉलर सेव करे थे और यहाँ आने में ना वो सारे खर्च हो चुके हैं, मुझे और पैसे इकट्ठे करने थे ताकि मैं सही जगह सब कुछ प्रॉपरली मैनेज कर पाती, लेकिन अगर मेरी सही जगह जॉब नहीं लगी तो एक तो मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले नहीं पा रही हूँ, ऊपर से भैया मुझे इस बिल्ली के बच्चे को भी ज़िंदा रखना है। अब वो सोचती है ना कि भैया जो मेरी ज़िंदगी है वो दस गुना ना कल से ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाती है हर दिन के साथ साथ। अब जब वो अपार्टमेंट की तरफ जा रही होती है ना, जो बिल्ली का बच्चा होता है उसकी जो शर्ट होती है ना उसको खींच रहा होता है, वो की डालती है, वो कोशिश करती है ना कि दरवाजे को घुमाए कैसे, कि भैया कीज़ भी घुमानी है, सामान भी है, बिल्ली का बच्चा भी है हाथ में, जैसे तैसे करके ना वो जब अंदर आती है तो उसने सोचा होता है ना कि दरवाज़ा खोलते ही बड़ी गंदी स्मेल आएगी, लेकिन भैया जो अपार्टमेंट था ना उसमें इतनी गंदी स्मेल नहीं आ रही थी और वो ना बड़ा अजीब तरीके का स्मेल था जो उसके अपार्टमेंट से आ रही थी। वो क्या करती है ना, यहाँ वहाँ ढूंढ के ना लाइट को ऑन करती है। अब जब वो देखती है ना तो उसको ये लगता है ना कि भाई ये मतलब ठीक ही है जगह, कोई ऐसा नहीं है। एक काउच होता है लिविंग रूम में और तो और कुछ भी नहीं होता। एक लिविंग रूम होता है छोटा सा, एक छोटा सा किचन होता है और तो और कोई भी डाइनिंग रूम नहीं है, कोई बेडरूम नहीं है। और तो ये ना बड़ा मतलब एक ठीक ही ठाक अपार्टमेंट सा है। और जो उसका बाथरूम था ना वो काफ़ी छोटा है और जो टॉयलेट है ना वो इतनी छोटी है कि भैया जो बाथ टब है ना उसके साथ टच होती है। और वो मन में सोचती है ना कि ये तो जगह बिल्कुल वाहियात है, 550 स्क्वायर फीट में रहना ना बहुत ही ख़राब बात है यार, लेकिन 1000 स्क्वायर फीट की जगह में रहने में जहाँ पे आप छः लोगों के साथ रहते हो ना, उससे तो अच्छा है कि कम से कम 500 स्क्वायर फीट में रहोगे, कम से कम कहते सकते हो कि ये मेरा खुद का पर्सनल है। और मैं 26 साल की हो चुकी हूँ और ये पहली बार है ना जब मैं अकेले रहूँगी, और ये ना बहुत ज़्यादा डरावना भी है, और लेकिन मुझे ये भी फील होता है ना कि मैं बहुत ज़्यादा आज़ाद भी हूँ। मुझे नहीं पता मैं इस जगह को कैसे अफोर्ड कर पाऊँगी एक महीने के बाद, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगी। और तो और जो भी जॉब मुझे मिलेगी ना, मैं हर वो कोशिश करूँगी कि मुझे कोई ना कोई नौकरी मिल जाए। अब वो सोचती है ना कि भाई अगर अब मेरा अपना अपार्टमेंट होगा ना तो इससे एक और भी चीज़ सॉल्व हो जाएगी, वो है जो मेरा केस है ना लैंड राइज के अगेंस्ट, वो अच्छा हो जाएगा। अब जो लैंड राइज है ना ये एक तरीके की होटल की चेन है अमेरिका में, और वो कहती है ना मैं उन्हें दिखाऊंगी कि मैं एक ना इंडिपेंडेंट हूँ और मैं इंडिपेंडेंट होने के बाद भी ना स्ट्रगल कर सकती हूँ और मेरे अंदर है हिम्मत। अब वो क्या करती है, जो बिल्ली का बच्चा होता है ना उसको ज़मीन में रखती है और वो ना जो बिल्ली का बच्चा होता है ना वो यहाँ वहाँ ढूंढ रहा होता है। अब जो Kenna होती है ना वो आसपास देख रही होती है, जो बिल्ली का बच्चा होता है ना वो भी देख रहा होता है कि अच्छा मैं कैसे करके नीचे चला जाऊँ वापस उस घर में जहाँ पे मेरी माँ है और मेरे भाई बहन है। अब ना उसको Kenna को ये देख के ना बड़ा अजीब सा लगता है कि यार मतलब एक बिल्ली का बच्चे को मैं ले आई, इसके घर वाले सारे नीचे हैं। और बिल्ली का बच्चा ना वो एक बिल्कुल बम्बल बी की तरह लग रहा होता है, जैसे होता है ना हैलोवीन में कि भैया वो ब्लैक है और ऑरेंज ऑरेंज से उसके ना धब्बे धब्बे से हैं। अब Kenna उससे पूछती है ना कि मैं तुम्हारा नाम क्या रखूँ यार। अब जो Kenna होती है ना वो नाम रखने को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस होती है, बहुत ज़्यादा सोचती है और उसको ये लगता है ना ये एक भाई बिल्कुल सीरियस रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो मैं इसको बहुत अच्छे से निभाऊंगी। और लास्ट टाइम जब मैंने कुछ नाम रखने के बारे में सोचा था ना तो काफ़ी लंबा समय लग गया था। मैं बस सारा दिन नेट पे सर्च यही करती रहती थी कि भाई नाम क्या रखना है। उस वक्त मैं प्रेग्नेंट थी और मैंने अपने बच्चे का नाम रखने के लिए ना बहुत सोचा, बहुत सोचा। तो भैया जो छोटा सा बिल्ली का बच्चा है ना इसको कई दिन बिना नाम के रहना पड़ेगा। और उसने अपने बच्चे का नाम रखा था डीएम, क्योंकि उसको पता था ना कि भाई वो जैसे ही यहाँ से रिलीज़ होगी वो अपने बच्चे को ढूंढने के लिए ना सारी मेहनत कर देगी, सारी ताकत लगा देगी। और यहाँ पे मैं हूँ कार्प डीएम। और जो कार्प डीएम का मतलब होता है ना, उसका मतलब होता है कि भाई आप जो इस समय आपका वक्त चल रहा है ना आप उसको अच्छे से जियो, ना कि फ्यूचर के बारे में आप ज़्यादा टेंशन लो।
तो ये था इसका chapter 1 and I hope so ये बुक आपको अच्छी लगी हो। सो आगे के चैप्टर्स में देखते हैं कि स्टोरी कैसे चलती है और क्या है। बहुत ही अच्छी बुक है, बहुत अच्छी रेटिंग्स हैं इसकी अमेजन पे एंड आई होप सो ये बुक आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.